Hello hello my YouTube family, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे और मैं welcome करती हूं अपने चैनल sapnarealvlog में। आप लोग देख रहे हैं sapnarealvlog। तो गाइज़, अगर आप सबने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन भी प्रेस कर दें, क्योंकि मेरी वीडियो बहुत लेट आ रही है, आप सबको बहुत वेट करना पड़ रहा है और सर्दी भी बहुत ज़्यादा पड़ रही है। सो please आप लोग अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। तो ये वीडियो हमारा जो है इवनिंग टू नाइट रूटीन का वीडियो है। वीडियो बहुत लेट आ रहे हैं क्योंकि सर्दी बहुत ज़्यादा पड़ रही है। वीडियो शूट करने का भी मन नहीं होता है और एडिट करने का भी मन नहीं होता है। तो आज के रूटीन में हम आपको दिखा रहे हैं कि मैंने अभी कुकर में आलू बॉईल करने के लिए रख दिए हैं। और शाम के टाइम गांव में लाइट क-, मतलब कट नहीं होती है, आती रहती है, तो मैं ज़्यादा से ज़्यादा काम इंडक्शन में कर लेती हूँ। आराम रहता है मुझे इंडक्शन में खाना बनाना या कुछ भी, दूध को गर्म करना, चाय बनाना या आलू को बॉयल करना। और मैं पराठे भी इसी में बना लेती हूँ, सब्ज़ी बहुत कम बनाती हूँ, बाकी सब चीज़ें चावल दाल सब इसी में बन जाता है मेरा। तो साथ साथ बहुत सारे काम थे, मैं एक साथ बहुत सारे काम कर लेती हूँ। जब तक आलू बॉयल हुए तब तक मैंने पापा के लिए फल, कीवी और सेब थे वो कट करके रख दिए हैं। और अब मैं यहाँ पे खीर बना रही हूँ जो कि अभी पापा के लिए है, लेकिन ये सुबह ब्रेकफास्ट में खाते हैं तो मैं शाम को ही बना के रख देती हूँ, क्योंकि सर्दी में कौन सा ख़राब होता है, बाहर ही रखी रहती है। सुबह हल्की से गुनगुनी करके देती हूँ क्योंकि उनको वो थोड़े मतलब बीमार रहते हैं तो उनको थोड़ा गर्म चीज़ें ही सर्दी में खाने को देती हूँ। गर्म पानी, हर चीज़ खाने वाली, गर्म खाना भी खाते हैं वो भी गर्म ही। तो यहाँ पे मैं खीर बना रही थी, यह है मखाने की खीर, क्योंकि चावल की खीर तो उनके लिए हेल्थफुल नहीं होगी ना, इसलिए मैं मखाने की खीर बनाती हूँ। सुबह ब्रेकफास्ट में पापा यही खाते हैं। और ये इनके लिए फ्रूट्स कट करके रख दिए हैं, अनार के दाने रखे हुए, छिले हुए, ये अभी खाएंगे शाम को। तो यहाँ आलू भी बॉयल हो गए हैं मेरे, तो मैं इनको भी एक मतलब इनको निकाल लूँगी आलू को, अब इनको छिलके भी उतारूँगी। और आज बनाना है मुझे डिनर में <laughs> बर्गर। लोग ये सब चीज़ें ब्रेकफास्ट में खाते हैं और मेरे घर में ये सब चीज़ें पता है डिनर में खाई जाती हैं, क्योंकि ब्रेकफास्ट के टाइम किसी को टाइम ही नहीं होता है करने का। तो ये सब चीज़ें, अ, हमेशा से शाम को ही बनती हैं। नूडल्स, सैंडविच और बर्गर, ये सब चीज़ें मैं मोस्टली शाम को ही बनाती हूँ।
तो मैंने आपको दिखाया कि मैंने ये फ्रूट्स कट करके रखे थे पापा के लिए और उनकी खीर भी बन गई है। उनके लिए ही उनके हिस्से की बस बनाती हूँ, एक कटोरी भर और ज़्यादा नहीं बनाती हूँ। तो यहाँ पे खीर हमारी रेडी हो गई है। अब मैं यहाँ पे आलू निकालूँगी और बनाऊँगी बर्गर में टिक्की लगाते हैं ना, वो आलू की टिक्की बनाऊँगी। तो चलिए आलू की टिक्की बना लेते हैं। मेरा ये वीडियो काफ़ी टाइम बाद आ रहा है गाइस, सो please आप लोग फुल सपोर्ट करें। कितनी सर्दी पड़ रही है ना, सबके यहाँ अब तो सर्दी पड़ने लगी होगी। और मुझे लेकिन सर्दियों में आराम बहुत रहता है, अच्छा लगता है मुझे सर्दियों में काम करना। और ये गर्मी मुझे बहुत खलती है, गर्मी में मुझे दिक्कत भी बहुत होती है। सर्दी मुझे अच्छी लगती है, आराम से कपड़े पहन लो, काम कर लो और आग वगैरह जला लो अगर कोई दिक्कत समझ में आ रही हो तो। और मेरा ये आप लोगों ने <laughs> देखा ना लुक कि मैं साड़ी का पल्लू कभी ऊपर निकाल के स्वेटर नहीं पहनती हूँ, क्योंकि इसको बार बार ऊपर नीचे करना पड़ता है, घूंघट को ऐसे एक जगह सामान बना रहता है। तो मैं ऊपर से स्वेटर पहन लेती हूँ तो ये ऐसे ही ऐसे ही ढका रहता है, मुझे बार बार खींचना नहीं पड़ता है। तो यहाँ पे चीकू भी आ गए थे इनको खाने, तो मूँगफली इनकी बहुत ही ज़्यादा फेवरेट है, जो डेली इनको मूँगफली के साथ जो नमक होता है ना, वो नमक इनको ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो इसलिए आए थे मूँगफली खाने और उन्होंने देखा कि मम्मा टिक्की बना रही है तो इतना ज़्यादा खुश हो गए, चले गए, मूँगफली भी नहीं खाई, बोले टिक्की खाऊंगा अब तो। आप लोग सच सच बताना कमेंट में मैं कैसी लग रही हूँ आज आप सबको। <laughs> क्योंकि मैं अपने आप को ऐसे देखती हूँ ना तो मुझे खुद बहुत अजीब फील होता है कि ऐसे सर में पल्लू लेके स्वेटर पहन के और मतलब बिल्कुल इंडियन लाइफ अपनी है ना, Village लाइफ जिसे बोलते हैं। और ये लेके आए थे ढोकला जो कि रखा हुआ था। मैंने आप सबको बताया मॉर्निंग में किसी के पास टाइम नहीं होता खाने का, बहुत कम टाइम होता है। मुझे खुद ही ग्यारह बज जाते हैं ब्रेकफास्ट करते करते, फिर ये लगता है खाना कब खाएंगे। तो यहाँ पे ढोकला रखा हुआ था जो कि मैंने फ्रिज से पहले ही निकाल के बाहर रख दिया था, क्योंकि अब ज़्यादा ठंडा नहीं खा सकते हैं सर्दियों में। तो फिर सबने फिर ढोकला खाया, मम्मी और हम पापा को ये दे के आए थे प्लेट में। काफ़ी हेल्प मिल जाती है मुझे इनसे, अगर मतलब कुछ दिक्कत होती है मुझे भी तब भी कुछ जो काम करने के लायक होते हैं कर ही देते हैं मेरे साथ में। तो यहाँ पे मैं अब टिक्की सेकूँगी क्योंकि तवा मेरा इंडक्शन पे चढ़ चुका है।
और मैं, मैंने देखो आज पूरा वीडियो अपना किचन के अंदर ही शूट किया, क्योंकि सर्दी में कहाँ इधर उधर भागो, एक ही जगह बैठ के शूट करो सबसे अच्छा रहता है। और आप सबको भी देखना चाहिए, किसी एक जगह को हमेशा कैप्चर करके रखते हैं ना हम, कैसे सब एक ही जगह पे बैठ के सारे काम कर लिए, एक ही जगह पे खाना भी बन गया, सबने वहीं पे खा भी लिया, सब कुछ एक। आप सबको बोर कर दिया मैंने एक ही जगह दिखा दिखा के। तो यहाँ पे टिक्की भी सिक गई हैं और मैं आज किस दूसरे तरीके से बर्गर बनाऊंगी, जो कि वैसे मैं हमेशा कच्चे प्याज और टमाटर ही लगाती थी क्योंकि उसका टेस्ट अलग होता है, और इसको अगर हम पका देंगे थोड़ा सा तो इसका टेस्ट अलग हो जाएगा। आज हम पहली बार इसको तवे में सब कुछ भून के बनाने जा रहे हैं गाइस। सो please जिसको भी बर्गर पसंद हो प्लीज़ कमेंट करना और आ जाइएगा हमारे साथ चिल करने के लिए, क्योंकि न्यू ईयर भी आ रहा है गाइस। तो आप सबको ये मेरा वीडियो देखो कब पहुंचता है मुझे खुद नहीं पता है। आप सबको हैप्पी न्यू ईयर 2023। भगवान आप सबको हर खुशी दें जो आप इस नए साल में चाहते हो, हर चीज़ मिले आप सबको। वैसे मैंने तो अपने महादेव से बस यही मांगा कि हमारा परिवार ऐसे एकजुट होके बना रहे, बहुत अच्छा जाए मेरा 2023। इस नए साल की शुरुआत मैंने अपने बाबा के साथ ही मतलब करूँगी और अपने बाबा के साथ ही ये डे मनाऊँगी। हर चीज़ मेरी हर खुशी उन्हीं से जुड़ी हुई है। जब तक महादेव के दर्शन नहीं होते हैं ये लगता है कुछ खाली खाली सा ज़िंदगी में अधूरा सा रह गया है। तो आप सब भी अपने इष्ट देवताओं को मानते हैं तो एक बार ज़रूर मंदिर जाना। फर्स्ट डे फर्स्ट जनवरी जिसे बोलते हो, जिसे लोग सेलिब्रेट करते हैं, तो अपने मंदिरों में अपने इष्ट देवताओं के साथ भी सेलिब्रेशन करना। तो बस अब बर्गर बनने वाला ही है बिल्कुल। आप सबके मुंह में अगर पानी आ रहा हो ना तो गलती से उसको गुटक लेना, क्योंकि मिलने वाला नहीं है। मैंने ये सब सेक लिए हैं इनको और अब बस बना के सबको दे दूँगी फटाक से। तो देखते हैं कैसे बनते हैं। और आप सब लोग भी बताना, आप लोग भी ऐसे ही बनाते हो क्या कमेंट में।
मेरी तो बस एक ही विश है, भगवान मेरे पापा हमेशा सदैव रोग मुक्त हो जाए, हमेशा के लिए अच्छे हो जाएँ, बस जैसे थे हमारे साथ वैसे ही हमेशा जीवन भर बने रहें। बस मैं यही मांगती हूँ हमेशा भोले बाबा से और यही मेरी विश है 2023 में भी भगवान से कि बस जैसे हमारा परिवार हंसता खेलता हुआ है, ऐसे हम सब सदैव बने रहें। और आप सब के लिए भी विश करते हैं, आप सब भी, भी हैप्पी रहिएगा। अब सर्दी भी बहुत ज़्यादा अपना ख्याल भी रखो। तो यहाँ पे तोमर साहब खा रहे हैं बर्गर, टेस्ट करके बताने वाले हैं मुझे कि कैसा बना है। और बोल रहे बहुत अच्छा बना है, फिर मैंने भी खाया, सब लोगों ने खाया साथ मिलके, क्योंकि सारे मैंने बना के रख लिए थे, आप सबको दिखाया। इसके बाद अभी तोमर साहब हम खा रहे हैं इधर बैठ के और वो उधर कॉफ़ी बना रहे हैं, क्योंकि कॉफ़ी पीते हैं और मैं भी पीती हूँ, पापा नहीं पीते, पापा कभी कभी पीते हैं। और फिर ये कॉफ़ी बनाएंगे और मुझे भी पिलाएंगे, खुद भी पिएंगे। तो वैसे भी सर्दियों में कॉफ़ी का मज़ा अलग ही होता है ना, और अच्छा भी लगता है गरम गरम कॉफ़ी, सूप, ये सब चीज़ें पीने में। मुझे भी मतलब एक आदत सी हो गई है सूप और कॉफ़ी पीने की, जब से सर्दी बढ़ गई है। और मैं कभी, मैं कॉफ़ी नहीं पीती थी, मुझे कॉफ़ी से मतलब एक अजीब सी दिक्कत हो जाती थी। और अब मुझे इतनी लत लग गई है इस चीज़ की, कहते हैं ना कि लत बहुत बुरी चीज़ होती है, इसको कभी नहीं लगाना चाहिए। और मुझे वैसे ही कॉफ़ी सूप की आदत सी बन गई है बिल्कुल शाम को पीने की। तो कॉफ़ी पीने के बाद हम सब लोग की बस सोने की तैयारी हो जाएगी इसके बाद। तो गाइज़ आप लोग अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखना, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना।
मैं संग और दीप में आयुरी बिसरो बका जाता वो की के वो के सामने
चलिए मिलते हैं चीकू से। और दूसरी प्रेयर सुनाओ।
इतनी शक्ति हमें देने का करे बस जो होना हम तेरे तेरे सेप में से फूलों कभी कोई फूलों गुंडा हमको पता था तो जोड़ी समय समय में आदमी है।
ये हेड ऐसे मत हिलाया करो। अब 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 वो वाली, अब प्रेयर करो गॉड जी से, जो गलतियाँ की हो करो हाथ जोड़ के,
हे भगवान आज मैं जो भी गलतियाँ की है,
हैंड जोड़ के, ऐसे हैंड जोड़ो।
हे भगवान आज मैं जो भी गलतियाँ की है उनके लिए क्षमा कर और मेरा करा कर और मुझे बुद्धि दो। जय श्री राधे राधे श्याम जय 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 हरे के सारे के श्याम पानी खाते नहाने के लिए सभी के लिए
तो गाइस चीकू की प्रेयर आप सबको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ कमेंट में बताना। अपना बहुत सारा ख्याल रखना। बारी आ गई आप सबसे विदा लेने के लिए, तो बाय।